हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल कैनिस हेल्थ में, जहां पर मैं हर रोज़ आपको नई नई समस्याओं, सेहत से जुड़ी समस्याओं के समाधान के बारे में बताती हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी क्या सच में पानी पीने से त्वचा में आता है निखार, पानी पीने का त्वचा पे चमक के संबंध नहीं, पानी से ज़्यादा रसीले फल हैं फायदेमंद, संतुलित आहार की त्वचा की चमक राज। ये सभी पॉइंट्स अब आज मैं आपको क्लियर करूंगी। पर्यावरण मात्रा में पानी का सेवन हमारी समस्या के साथ हमारी त्वचा की रंगत और चमक को भी बढ़ा देता है। क्या आपको पता है कि एक अधूरा सच है? जी, यह सही है कि पानी हमारे सौंदर्य और स्वस्थ दोनों की ही सलामती के लिए एक आवश्यक होता है। पानी त्वचा का प्राकृतिक पोषक है, जो झुर्रियों को निजात दिलाते हैं और भोजन के त्वचा में चमक पैदा करता है। लेकिन त्वचा की चमक के लिए यह काफ़ी नहीं होता। इसके लिए आपको संतुलित आहार और सनस्क्रीन का उपयोग बहुत ज़रूरी है। संतुलित आहार, कई शोधों के अनुसार पानी का कम या ज़्यादा मात्रा में सेवन की त्वचा के हाइड्रेशन में बहुत कम वैज्ञानिक संबंध है। पानी के सेवन की त्वचा के आधार में कई भूमिकाएं नहीं होती हैं। त्वचा की चमक बढ़ाने के लिए संतुलित आहार और सनस्क्रीन उपयोगी होते हैं। विटामिन ए, बी, सी और ई वाले फल और सब्जी त्वचा की नमी से बचाए रखते हैं और नई कोशिकाओं के निखार में भी मदद करते हैं। पर्याप्त मात्रा में इन आहारों का सेवन ना करना त्वचा को रूखा और पपड़ीदार बना देता है। सादे पानी की तुलना से रसीले फलों, सब्जियों, सूप का सेवन ज़्यादा लाभकारी है। सनस्क्रीन का उपयोग, सभी जानते हैं कि सूरज की किरणें हमारी त्वचा की नमी को जला देती हैं। ये त्वचा में झुर्रियाँ और चकत्ते पैदा कर देती हैं। सूर्य की हानिकारक अल्ट्रावायलेट किरणों न केवल त्वचा को जलाती हैं बल्कि इनमें स्किन कैंसर की आशंका भी बढ़ाती हैं। त्वचा के इन किरणों से बचाने के लिए सनस्क्रीन लोशन का प्रयोग बहुत ज़रूरी है। शुष्क त्वचा के लिए मॉइस्चराइजर बेस्ड सनस्क्रीन लोशन का प्रयोग करना चाहिए। ऐसा करने से सनस्क्रीन लोशन आपकी त्वचा में अच्छे तरीके से मिल जाए। पानी और शरीर, त्वचा की चमक में पानी की भूमिका भले ही कम मापी गई हो, लेकिन इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि स्वस्थ शरीर के लिए पानी एक आवश्यक अंग होता है। पानी हमारे शरीर के विषैले तत्वों को निकालने का काम करता है और शरीर में उत्पन्न होने वाली बेकार त्वचा को पेशाब और पसीने के रूप में बाहर निकालता है। तो फ्रेंड्स, आज मैंने आपको बताया पानी की हमारे शरीर के लिए ज़रूरत। आगे मैं आपको और टिप्स दूंगी, इसके लिए मेरे चैनल।